चार्वाक दर्शन के अनुसार पृथ्वी, जल, तेज तथा वायु ये चार ही तत्व सृष्टि के मूल कारण हैं। जिस प्रकार बौद्ध उसी प्रकार चार्वाक का भी मत है कि आकाश नामक कोई तत्व नहीं है, यह शून्य मात्र है। अपनी आणविक अवस्था से स्थूल अवस्था में आने पर उपर्युक्त चार तत्व ही बाह्य जगत, इन्द्रिय अथवा देह के रूप में दृष्ट होते हैं। आकाश की वस्तुआत्म आकाश की वस्त्वात्मक सत्ता न मानने के पीछे इनकी प्रमाण व्यवस्था कारण है। जिस प्रकार हम गंध, रस, रूप और स्पर्श का प्रत्यक्ष अनुभव करते हुए उनके समवायियों का भी तत्तत इंद्रियों के द्वारा प्रत्यक्ष करते हैं, आकाश तत्व का वैसा प्रत्यक्ष नहीं होता। अतः उनके मत में आकाश नामक तत्व है ही नहीं। चार महाभूतों का मूल कारण क्या है? इस प्रश्न का उत्तर चार्वाकों के पास नहीं है। यह विश्व अकस्मात भिन्न भिन्न रूपों एवं भिन्न भिन्न मात्राओं में मिलने वाले चार महाभूतों का संग्रह या संघट्ट मात्र है। आत्मा चार्वाकों के अनुसार चार महाभूतों से अतिरिक्त आत्मा नामक कोई अन्य पदार्थ नहीं है। चैतन्य आत्मा का गुण है। चूंकि आत्मा नामक कोई वस्तु है ही नहीं, अतः चैतन्य शरीर का ही गुण या धर्म सिद्ध होता है, अर्थात यह शरीर ही आत्मा है। इसकी सिद्धि के तीन प्रकार हैं: तर्क, अनुभव और आयुर्वेद शास्त्र। तर्क से आत्मा की सिद्धि के लिए चार्वाक लोग कहते हैं कि शरीर के रहने पर चैतन्य रहता है और शरीर के न रहने पर चैतन्य नहीं रहता। इस अन्वय व्यतिरेक से शरीर ही चैतन्य का आधार अर्थात आत्मा सिद्ध होता है। अनुभव, मैं स्थूल हूं, मैं दुर्बल हूं, मैं गोरा हूं, मैं निष्क्रिय हूं इत्यादि अनुभव हमें पग पग पर होता है। स्थूलता, दुर्बलता इत्यादि शरीर के धर्म हैं और मैं भी वही है, अतः शरीर ही आत्मा है। आयुर्वेद, जिस प्रकार गुड़, जौ, महुआ आदि को मिला देने से कालक्रम के अनुसार उस मिश्रण में मदशक्त उत्पन्न होती है अथवा दही, पीली मिट्टी और गोबर के परस्पर मिश्रण से उसमें बिच्छू पैदा हो जाता है अथवा पान, कथा, सुपारी और चूना में लाल रंग न रहने पर भी उनके मिश्रण से मुंह में लालिमा उत्पन्न हो जाती है, उसी प्रकार चतुर्भूतों के विशिष्ट सम्मिश्रण से चैतन्य उत्पन्न हो जाता है। किंतु इन भूतों के विशिष्ट मात्रा में मिश्रण का कारण क्या है? इस प्रश्न का उत्तर चार्वाक के पास स्वयं स्वभाववाद के अतिरिक्त कुछ नहीं है। ईश्वर न्याय आदि शास्त्रों में ईश्वर की सिद्धि अनुमान या आप्तवचन से की जाती है। चूंकि चार्वाक प्रत्यक्ष और केवल प्रत्यक्ष प्रमाण को मानता है, अतः उसके मत में प्रत्यक्ष दृश्यमान राजा ही ईश्वर हैं। वह अपने राज्य का तथा उसमें रहने वाली प्रजा का नियंता होता है, अत उसे ही ईश्वर मानना चाहिए। धन्यवाद।